जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। All Exam Place पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Mohit Khera. आप देख रहे हैं ये वीडियो इसलिए क्योंकि आप भी शायद फॉरेस्ट सर्विस या सिविल सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं। तो दोनों में से कौन सी जॉब प्रोफाइल बेटर है, दोनों में से किसका एग्जाम ज्यादा आसान है देना, या दोनों में से सैलरी किसकी तगड़ी है, सिविल सर्विस वालों की या फॉरेस्ट सर्विस वालों की, फैसिलिटीज किसमें ज्यादा बेटर है फॉरेस्ट सर्विस में या सिविल सर्विसेज में, इज्जत किसमें ज्यादा बेटर है फॉरेस्ट सर्विस में या सिविल सर्विस में, इस वीडियो में हम पूरा बात करने वाले हैं। तो दोस्तों देखते हैं इस वीडियो में। देखिए मैं बात करता हूं सबसे पहले सिविल सर्विस की, तो याद रख लीजिएगा एग्जाम पैटर्न से हम स्टार्ट करते हैं। एग्जाम पैटर्न से स्टार्ट करते हैं हम लोग। एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, कन्वेंशनल रहेगा, यानी कि डिस्क्रिप्टिव है, आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी होगी, है ना। सिविल सर्विस के लिए आपकी आंसर राइटिंग जो है वो परफेक्ट होनी चाहिए, राइटिंग परफेक्ट होनी चाहिए, अपने विचार जो हैं आपको वो भी आपको इसमें क्या है देने पड़ेंगे। किसमें, MPPSC Civil Service के मेंस में। साथ ही साथ प्री लगभग दोनों का सेम है आपका। और एक चीज और सबसे बेटर जो आपको मैं बताऊं, देखिए सिविल सर्विस सब लोग दे सकते हैं, सब लोग, हर स्ट्रीम वाला सिविल सर्विस दे सकता है, जिसका ग्रेजुएशन है किसी भी स्ट्रीम से वो दे सकता है। लेकिन फॉरेस्ट में एक चीज ये बेटर है कि इसे सिर्फ साइंस बैकग्राउंड वाले दे सकते हैं। याद रख लीजिएगा, सिर्फ साइंस बैकग्राउंड वाले दे सकते हैं। तो यहाँ पे क्या कंपटीशन कम हो गया आपका, आर्ट्स वालों का कंपटीशन कम हो गया, आर्ट्स वाले नहीं दे सकते, बीकॉम वाले नहीं दे सकते, कॉमर्स वाले नहीं दे सकते। तो ये चीज आपकी क्या हो जाएगी, फॉरेस्ट सर्विस में कंपटीशन थोड़ा सा जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ साइंस वाले ही दे सकते हैं। जबकि सिविल सर्विसेज कौन दे सकता है, सब कोई दे सकता है। एग्जाम पैटर्न फॉरेस्ट में क्या है मेंस का, भाई इजी है, एमपी आप यहां भी पढ़ोगे, एमपी आपको उसके लिए भी पढ़नी है। लेकिन अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको बहुत सारे सब्जेक्ट जो है वो जुड़ जाएंगे, जैसे पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, इकोनॉमी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये सारी चीजें आपको इसमें पढ़नी पड़ेंगी। चाहे मैं पबेट की बात करूं, नए नए सब्जेक्ट आपको मेंस में जुड़ रहे हैं तो वो आपको देने पड़ेंगे, और उसकी क्या करनी पड़ेगी, आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, थ्री मार्कर, इलेवन मार्कर, हर ऐसे करके आपका होगा। तो फॉरेस्ट सर्विस में क्यों इजी है, क्योंकि मेंस क्या है, सबसे पहली बात तो ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहली बात जो मेंस है आपका वो क्या है, ऑब्जेक्टिव है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ क्या है, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है। अब मैं बात करूं सिलेबस की, तो सिलेबस बहुत ही ज्यादा जो है वो कम है किसका, फॉरेस्ट सर्विस का। आप बोलोगे सर नहीं सिलेबस तो दोनों का ही है, लेकिन भाई यहाँ पे आपको बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, यहाँ पे लिमिटेड सब्जेक्ट्स हैं, यहाँ पे आपको फॉरेस्ट्री पढ़ना है, एमपी पढ़ना है, एनवायरमेंट पढ़ना है, मैथ्स रीजनिंग पढ़ना है, जो कि आप प्री में भी पढ़ोगे, सी साइड के लिए पढ़ोगे ही पढ़ोगे आप मैथ्स रीजनिंग, तो सेम फॉरेस्ट मेंस में भी वो चीज आनी है, है ना। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आपको बहुत ईजी होने वाला है इसमें, फॉरेस्ट सर्विस में। तो फॉरेस्ट सर्विस का एक ये चीज मैंने आपको क्लियर कर दी कि एग्जाम पैटर्न जो है वो लेस है, और इसका जो है थोड़ा कन्वेंशनल है, डिस्क्रिप्टिव है, थोड़ा ब्रॉड सिलेबस है, तो आपको मेंस में दिक्कत आएगी किसमें, सिविल सर्विस में और फॉरेस्ट सर्विस में। साथ ही साथ इसमें सिर्फ और सिर्फ साइंस स्ट्रीम वाले भर सकते हैं, इसमें सभी लोग दे सकते हैं, तो कंपटीशन सिविल सर्विस में से ज्यादा है। अब मैं बात करूं सिलेबस, आप समझ ही रहे हैं सिलेबस तो बहुत ब्रॉड है किसका, आपका सिविल सर्विस का, फॉरेस्ट का लेस है, बिल्कुल बहुत कम सिलेबस है मेंस के लिए। तो अगर आप उसकी तैयारी अच्छे से करते हैं तो कम वक्त में आप फॉरेस्ट सर्विस की तैयारी कर सकते हैं, जबकि आपको सिविल सर्विस की तैयारी करने के लिए मिनिमम एक साल का वक्त चाहिए और आपको आंसर राइटिंग जो है एकदम परफेक्ट करनी पड़ेगी। अब मैं बात करता हूं जॉब प्रोफाइल कैसी है भैया, जॉब प्रोफाइल कैसी है तो याद रख लीजिएगा जॉब प्रोफाइल जो रहेगी आपकी, आप डीसी बनते हो, डीएसपी बनते हो, नायब तहसीलदार बनते हो, आरटीओ इंस्पेक्टर बनते हो, आबकारी इंस्पेक्टर बनते हो, तो पब्लिक इंटरेक्शन जो है आपका सिविल सर्विस में ज्यादा रहता है। आप नॉर्मल लोगों से, उनकी दिनचर्या से जुड़ते हो, आप लोगों से मिलते हो, आपके पास लोग बहुत आते हैं, पब्लिक इंटरेक्शन बहुत रहता है। अगर आप डीसी डीएसपी हो तो, या नायब तहसीलदार हो, महिला बाल विकास अधिकारी हो, तो लोगों से आपको मिलना जुलना रहेगा, अधिकारियों से मिलना जुलना रहेगा। साथ ही साथ पॉलिटिशियंस इंटरफेरेंस जो है आपका इसमें काफी ज्यादा होता है। पॉलिटिशियंस इंटरफेरेंस आपका डीसी डीएसपी की जॉब है तो उसमें काफी ज्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस रहेगा, पॉलिटिकल प्रेशर्स रहेंगे काफी सारे, तो ये रहेगा। लेकिन ranger में क्या है भैया, आप जंगल में बैठे हो शांति से, आपको ज्यादा पब्लिक डीलिंग नहीं करनी है। फॉरेस्ट सर्विस में आपको लोग जो हैं वो बहुत कम मिलेंगे, आपको ज्यादा से ज्यादा कौन मिलेंगे भाई, जो कैटल्स चढ़ाने आते हैं, अपने जानवर चराने आते हैं, आपको उनसे डीलिंग करना है, शिकारी हैं इनसे डीलिंग करनी है। लेकिन यहाँ पे आपको तो सभी से डील करना है, यहाँ पे नेता भी आएंगे, सारी चीजें आएंगी, नॉर्मल पब्लिक भी आएगी, है ना। भैया गलती से रिश्वत लेते छप गए, इसमें ज्यादा चांसेस है छपने के कि रिश्वत ले रहे हो, बिल्कुल पब्लिक इंटरेक्शन था, भैया लोकायुक्त को कंप्लेन हो गई, लोकायुक्त ने रंगे हाथों पकड़ लिया। तो इसमें एक चीज का ये लॉस रहेगा कि पब्लिक इंटरेक्शन ज्यादा है। अगर आपको देखिए पब्लिक से मिलना अच्छा लगता है तो आपके लिए DC DSP like best job है, पब्लिक से जुड़ना अच्छा लगता है। लेकिन आपको शांति चाहिए तो फॉरेस्ट ज्यादा अच्छी जॉब है, क्योंकि शांति है भैया, जंगल में आपको जानवर मिलेंगे, बहुत कम पब्लिक इंटरेक्शन रहेगा, सिर्फ आप आपके अपने डिपार्टमेंट वालों से आपको जो है मीटिंग्स करनी है इसमें। लेकिन आप हर जगह बैठते हो। इलेक्शन की बात करूं तो इलेक्शन में ड्यूटी आपको पता है किस तरह से लगा दी जाती है सरकारी अधिकारियों की, एकदम पहले। लेकिन फॉरेस्ट में ये चीज जो रहती है बहुत कम रहती है कि फॉरेस्ट वाले जो अधिकारी हैं या acf या ranger है उनकी ड्यूटी जो है चुनाव में लगाई जाए। बहुत कम ऐसा होता है कि उनको चुनाव में पूरी तरीके से ड्यूटी में रखा जाए। राइट, अगर आप डीएसपी हो तो आपको डेली केसेस सॉल्व करने हैं, बहुत सारे केसेस आते हैं। आप डीएसपी बनने से पहले, जब आप डीएसपी बन जाओगे, ट्रेनिंग में रहोगे, जब आप प्रोविजनल पीरियड रहेगा, तब आप एक थाना प्रभारी रहोगे। अब आप एक थाना प्रभारी रहोगे तो आपको एक टीआई का प्रेशर झेलना पड़ेगा, मतलब एक थाने में न जाने कितने केसेस आते हैं डेली, वो सब आपको देखना है, पब्लिक डीलिंग करनी है, तो थोड़ा सा टेंशन जो है वो आपका इन जॉब्स में जो है बढ़ जाएगा। लेकिन इस जॉब में क्या लेस पब्लिक इंटरेक्शंस हैं तो ज्यादा दिक्कत नहीं है, आप आराम से चिल करके भी क्या कर सकते हो, अपनी जॉब जो है कर सकते हो, चिल रहोगे मतलब आप एक तरीके से।
अब पोस्ट की बात करूं तो इसमें भैया आपको डीसी, डीएसपी, नायब तहसीलदार, आबकारी इंस्पेक्टर, आरटीओ इंस्पेक्टर, महिला बाल विकास अधिकारी, बहुत सारी पोस्टेज जो हैं वो पीएससी के थ्रू भरी जाती हैं, सिविल सर्विस के थ्रू, जिसको हम <clears throat> मानते हैं कि बहुत अच्छी पोस्ट भी रहती हैं। लेकिन फॉरेस्ट में आपकी दो ही पोस्ट हैं, एसीएफ है और रेंजर है। लेकिन अभी रेंजर के साथ साथ एक और चीज जुड़ गई है, परियोजना क्षेत्रपाल। परियोजना क्षेत्रपाल का क्या है, जो भी योजनाएं चल रही हैं, नदी घाटी परियोजना, इनमें जो रेंजर्स का है वो अलॉटमेंट आजकल होने लगा है। और रेंजर का क्या काम होता है, किसी नेशनल पार्क में या किसी बीट में वो आपका रेंजर रहता है, जैसे कि एक नॉर्मल थाना प्रभारी रहता है। जैसे एक बड़ा सा रेंज है, उसमें एक रेंजर के पास एक रेंज रहती है। एक जिले में जैसे आठ रेंज है तो उस जिले में आठ रेंजर होंगे, सबके पास एक एक रेंज होगी। तो आप अपनी रेंज के क्या हो, एकदम दबंग हो, आप अपनी रेंज के थाना प्रभारी हो, रेंजर में ये रहता है। एसीएफ का रहेगा आपका क्या भैया, गवर्नमेंट सर्वेंट हो आप, पब्लिक इंटरेक्शन कम रहेगा, ऑफिस वर्क बहुत ज्यादा रहता है। ऑफिस वर्क रहेगा एसीएफ का, फील्ड वर्क ना के बराबर रहता है लेकिन रहता है। लेकिन रेंजर का क्या है, फील्ड वर्क है। अगर आपको वर्दीधारी जॉब चाहिए तो भैया रेंजर है ही है ही। अगर आपका सपना डीएसपी का है तो आप रेंजर का भी बना ही लो, दोनों में ही वर्दी है, है ना, उसमें भी तीन सितारे हैं, इसमें भी तीन सितारे हैं। प्रमोशन इसमें भी होता है, लेकिन आप रेंजर से एसीएफ के पोस्ट के लिए प्रमोट होते हो, है ना। एसीएफ जो रहता है वो डीएफओ वगैरह के लिए प्रमोट होता है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो दोनों में समान है। वर्कलोड की बात करूं तो वर्कलोड जो है पीएससी की जॉब्स में ज्यादा है। आप देखते हैं कि भैया डीसी जो है लगा ही रहता है, नेताजी आ गए, बिल्कुल हेलीकॉप्टर लैंड करा रहा है तो मुख्यमंत्री के स्वागत के लिए डीसी खड़ा है, सारी चीजें उसको देनी है, मीटिंग्स होती हैं। लेकिन फॉरेस्ट में ऐसा बहुत कम देखा जाता है कि फॉरेस्ट की मीटिंग कौन ले रहा है, भैया आपके मुख्यमंत्री ले रहे हैं, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मुख्यमंत्री से मीटिंग हो रही है। जबकि क्या होता है, डीसीज की, डीएसपीज की मीटिंग रेगुलर ही जो है वो मीटिंग्स चलती रहती हैं। इसमें आपका वर्कलोड बहुत बढ़ जाएगा। चुनाव आ गया, कोविड आ गया, अब कोविड है, अब सोचिए कोविड में जब लॉकडाउन लगा तो रेंजर अपना मस्त अपने जंगल में चिल कर रहा है, उसे पब्लिक इंटरेक्शन से कोई मतलब नहीं। लेकिन यहाँ पे डीसी, डीएसपी, नायब तहसीलदार, महिला बाल विकास अधिकारी सब रोडों पर आके खड़े हैं, पब्लिक को समझाइश दे रहे हैं, जुलूस निकाल रहे हैं, सारी चीजें हो रही हैं। तो पब्लिक इंटरेक्शन काफी ज्यादा था, वर्कलोड काफी ज्यादा था कोविड में। रहा यही बात करूं रेंजर की तो कोई वर्कलोड नहीं था, अपने वो रेंज में थे, अपने जो केसेस आते हैं शिकारियों के वो सॉल्व करना, सारी चीजें करना, अपना चिल रहना, तो ये चीज बहुत बेटर रहेगी रेंजर के लिए। साथ ही साथ सुविधाओं की बात करो तो भैया रेंजर्स के पास बहुत बढ़िया सुविधा है, एसीएफ फॉरेस्ट वालों के पास बहुत अच्छी सुविधा है, और फॉरेस्ट से अच्छी मेहमान नवाजी कोई नहीं कर सकता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से अच्छी, याद रख लीजिएगा। फॉरेस्ट की मेहमान नवाजी भैया बहुत शानदार होती है, मैंने देखी है।
पब्लिक इंटरेक्शन बहुत कम रहता है, इसका रीजन बहुत अच्छा है कि पब्लिक इंटरेक्शन उनका कम रहेगा फॉरेस्ट में। साथ ही साथ मेहमान नवाजी कैसे कि भैया किसी नेशनल पार्क में घूमना है, नेशनल पार्क में जाना है, आपके दोस्त सारे, तो नेशनल पार्क के अंदर आप देखे होंगे कि क्वार्टर्स बने होते हैं। अब वो नॉर्मल पब्लिक को नहीं मिलते, लेकिन रेंजर जो है उसे अलॉट करवा सकता है, तो ये चीज रहती है। प्लस आप खुद एक रेंजर हो, आप रात को जंगल में घूमने के शौकीन हो, आपको रात को जंगल सफारी करनी है, नाइट सफारी करनी है। नॉर्मल पब्लिक के लिए तो सब बंद है, इवन डीसी भी जाएगा तो उसको नाइट सफारी की परमिशन नहीं मिलेगी, लेकिन आप अपनी रेंज के खुद एक रेंजर हो, आप अपने ड्राइवर को बोलोगे गाड़ी निकालिए चलिए जंगल का एक राउंड मार के आते हैं, और जनरली आपको जो राउंड अप रहेगा वो करना ही पड़ेगा रात को। तो ये चीज बहुत प्यारी रहेगी रेंजर और एसीएफ के साथ कि आप कभी भी किसी भी नेशनल पार्क में घूम सकते हो, बहुत अच्छी चीज है ये। तो पब्लिक इंटरेक्शन भी नहीं रहेगा, प्लस नेचर लवर हो, फोटोग्राफी लवर हो, तो भैया रेंजर हो, बढ़िया कैमरा ले लो, एंजॉय करो। घूमना आपको दोनों में ही मिलेगा, है ना। जब आपकी ट्रेनिंग चलती है तो भारत दर्शन दोनों में ही होता है, लेकिन रेंजर और एसीएफ का क्या फायदा है, भारत दर्शन भी बहुत प्यारा होता है, है ना। सारे नेशनल पार्क्स आपको ले जाएंगे, बहुत प्यारा। अगर आपको वाइल्ड लाइफ एनिमल्स से प्यार है, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स से बहुत लगाव है, तो आप रेंजर ज्यादा अच्छा, फॉरेस्ट सर्विस ज्यादा अच्छे से प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि आपको इनके करीब, नेचर के करीब रहने का मौका मिलेगा। इसमें क्या है, पब्लिक के करीब अगर आप ज़्यादा सोशलाइज हो, लोगों से मिलना अच्छा लगता है, तो फिर आप सिविल सर्विस जो है ज्वाइन कर सकते हो। इसकी तैयारी में मिनिमम एक से डेढ़ साल का समय आपको लगेगा मेंस और प्री का। इसका मैं अगर बात करूं, अगर आपने अच्छे से तैयारी कर ली तो छह महीने में भी आप रेंजर की तैयारी कर सकते हो बहुत बेस्ट तरीके से। Six month is enough for mains. लेकिन इसी के मेंस के लिए आपको एक साल का पूरा पूरा मेहनत करना पड़ेगा, उसके बाद भी आपको लगातार टेस्ट सीरीज पे टेस्ट सीरीज लगानी पड़ेंगी, कॉपियां चेक करवानी पड़ेंगी, तब जाके कहीं ना कहीं आपका सिविल सर्विस का जो है मेंस निकलेगा। इंटरव्यू लगभग दोनों का सेम ही रहता है, उसी में आपका जो साक्षात्कार है, मतलब आप क्या हो, इंटरव्यू क्या है, मतलब आप क्या हो, आपके बारे में जानना है इंटरव्यूअर को, वो क्वेश्चंस ही आपसे रिलेटेड करता है, आपकी जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड करता है कि आप क्यों जाना चाहते हो। तो इंटरव्यू दोनों का सेम ही रहता है। सैलरी की बात करूं तो सैलरी भी लगभग दोनों की सेम है, याद रख लीजिएगा सैलरी दोनों की सेम रहेगी, है ना, लगभग सेम पे स्केल है। अब वीआईपी ट्रीटमेंट आपको किसमें मिल जाएगा, वो मिल जाएगा फॉरेस्ट सर्विस में। कहीं भी आपके परिवार को जाना है नेशनल पार्क घूमने, बांधवगढ़ में रुकना है, अब भाई आपका फ्रेंड कोई है साथ वाला, वो बांधवगढ़ में पोस्टेड है, अब आपकी फैमिली को बांधवगढ़ जाना है, आपने बोल दिया यार मेरी फैमिली आ रही है बांधवगढ़ घूमने, तो एक स्पेशल ट्रीटमेंट जो है वो आपको मिल जाएगा। टेम्पल्स वगैरह में, और जो आप गवर्नमेंट जॉब में रहते हो तो आपको पता ही है वीआईपी एंट्री इजीली हो जाती है सारी चीजें, तो दोनों में ही है। लेकिन फॉरेस्ट से रिलेटेड जो चीजें हैं वो अगर आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में हो तो आपको बहुत अच्छे से मिलेंगी, है ना। सैलरी लगभग सेम है और सारी चीजें मैंने बताई दी आपको। सिलेबस ब्रॉड है सिविल सर्विस का, फॉरेस्ट सर्विस का लेस है। पब्लिक इंटरेक्शन सिविल सर्विस का ज्यादा है, फॉरेस्ट सर्विस का बहुत कम है।
तो याद रख लीजिए, अब आपको तय करना है, मेरे हिसाब से आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी कि आपको फॉरेस्ट सर्विस ज्वाइन करना है या सिविल सर्विस ज्वाइन करना है या किसकी तैयारी करनी है। तो आप लोग अपने दिमाग में ये चीज डाल लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो अपने सभी दोस्तों से वीडियो शेयर कर दीजिएगा। तैयारी में लगे रहिए, तैयारी अच्छे से कीजिए। मैं आपको बता दूं, फॉरेस्ट सर्विस का हमारा कोर्स भी चल रहा है प्री प्लस मेंस का, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे दी गए नंबरों पर आप कॉल कर कर हमारे कोर्स की जानकारी भी ले सकते हैं, जहां पे फॉरेस्ट सर्विस का आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा और फॉरेस्ट सर्विस से रिलेटेड सारी गाइडेंस आपको इस चैनल पर मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों से। मिलूंगा आपसे जल्दी ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।